हाई फ्रेंड्स गुड बॉर्निंग वर्म वेलकम टू स्टेक गुरू जी इस वीडियो में हम एमाई से रिलेटर जो दिल्ली हाई कोट में केश चल रहा है इसकी रिगुनाइजेशन के लिए जो कि AICTC ने इसको अप्रूवल नहीं दिया है उसे से रिलेटर जो केश चल रह हैं तो सबसे पहले गुगल में मैंने सर्च किया है कि A.M.I.E.I.E.I. High Court Status यानि कि दिल्ली हाई कोट का स्टेक तो इसमें लिखा है कि जो नेक्स्ट हेरिंग डेट है वो 79.2019 है यानि कि 17 सितंबर 2019 को इसकी नेक्स्ट हेरिंग है और इसमें लिखा है कि प्रिवियस जो जनुवरी 28-2019 को भी हैरिंग हुए थी और दे केस अफ रेट पेटिशन पेटिशन फिल्ट अगेंस्ट M.H.R.D. फॉर रिगनाईजेशन अफ दे कोर्स कैम अब बिफोर जज अफ हॉर नेबल हाई कोट अफ दिल्ली फॉर कम्प्रिटिशन और प्रूसीडिंग ऑन 17 माई 2018 अब सबसे पहले आपको ले चलते हैं दिल्ली हाई कोट की ऑफीशल वैबसाइट पर केस आफिश जहां पे दिस्प्लै आउट होगा तो आप वैली हाई कोट के ओफीशल वैबसाइट पर आ चुके हैं तो इसमें जो सबसे पहले है सेरियल नमर 29929WP3790-2013 जहां पर order और judgment pending में है diary number case status आपके सामने represent हो रहा है अब petitioner और respondent की बात कर लेते हैं तो petitioner जो है Institute of Engineers इंडिया है VS Union of India ORS Advocate Saurabh Prakash जी है quote number 7 है इसकी जो next hearing है फिर से मैं repeat कर दे रहा हूँ इसकी जो next hearing है 17.09.2019 यानि कि 17.09.2019 को इसकी next hearing होनी है जो भी update आएगा status आएगा पहले आपको एक मैं clear कर देना चाहता हूँ maximum probability है कि इसको status में इसका case clear हो जाएगा और ये valid हो जाएगा ठीक है हो सकता है इसकी जो patterns में कुछ changing आने पड़े ठीक है इनकी exam pattern में इसके practicals जो हैं उसमें थोड़ा से changing आने पड़े लेकिन maximum probability है कि जो इसका case है वो institute of engineers जानी की IEI के favor में आएगा ठीक है सभी अपडेट्स पाने के लिए चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए friends के साथ से air कीजिए okay friends thank you जहन